हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। Lab assistant PTT Rajasthan police exam के लिए एक महत्वपूर्ण सीरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें सामान्य ज्ञान और rajasthan GK के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। तो आज की क्लास राजस्थान की महत्वपूर्ण जीके के प्रश्न, जिसमें हम राजस्थान की सभ्यताओं से संबंधित अति महत्वपूर्ण सवाल चर्चा करने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो आपको देखना है, एक एक क्वेश्चंस का आपका रिप्लाई करना है कमेंट में, हर सवाल का आपको जवाब देना होगा और बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो Lab Assistant के लिए ऐसे सेशन मैं आपको प्रोवाइड करवाता रहूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्लास को। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। फर्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपके सामने है, और ये सभी क्वेश्चन राजस्थान की जो सभ्यताएं हैं, कालीबंगा या जो भी अन्य सभ्यताएं हैं, उन सबसे क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ब्रॉन्च गुजर नामक एक ताम्रपत्र के आधार पर राजपूतों को यूची जाति का वंशज मानते हुए इनका संबंध कुषाण जाति से किसने जोड़ा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर नाम दिए गए हैं जितने भी इतिहासकार हुए हैं, जॉर्ज थॉमस का नाम है, भंडारकर का नाम है, ठीक है ना, क्विंघम का नाम है, डॉक्टर कानूनगो का नाम है। तो जो ब्रॉन्च गुजर नामक एक ताम्रपत्र है उसके आधार पर राजपूतों को यूची जाति का जो है वंशज मानते हुए इनका जो संबंध है वो कुषाण जाति से किसने जोड़ा? बताइए जल्दी से कमेंट करके क्या आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी दोस्तों। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी क्विंघम हो जाएगा, ठीक है ना। क्विंघम जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्विंघम, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक घर में एक साथ छह चूल्हे किस पुरातात्विक स्थल में प्राप्त हुए? जितने भी पुरातात्विक स्थल थे, अगर हम राजस्थान की बात करें या पुरातात्विक स्थलों की बात करें, तो ऐसे साक्ष्य कौन से पुरातात्विक स्थल में मिले हैं जिसमें एक घर में छह चूल्हे जो है जलते हुए पर, आ, मिले हैं? तो यहाँ पर कालीबंगा आंसर होगा, आहड़ आंसर होगा, गिलुंड आंसर होगा या बागोर होगा। क्या होगा दोस्तों बताइए। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, ऐसा कौन सा पुरातात्विक स्थल है जिसमें एक घर में एक साथ छह चूल्हे जलते हुए दिखाई दिए हैं? तो कालीबंगा, आहड़, गिलुंड या Bagor. Right answer question number two का हो जाएगा ऑप्शन बी आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सभ्यता का संबंध ईरान से माना जाता है? अत्यंत महत्वपूर्ण सवाल है, किस सभ्यता का संबंध ईरान से माना जाता है? बालाथल, रंगमहल, आहड़ या बागोर। हर प्रश्न को एज ए टेस्ट के रूप में मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, आपको टेस्ट समझ के आंसर करना है कि आपका एक टेस्ट हो रहा है, क्योंकि अगर मैं एक्सप्लेन करूंगा तो वीडियो काफी बड़ा बड़ा हो जाएगा। जब भी मैं लाइव सेशन लूंगा तो मैं आपको जरूर जो है काफी एक्सप्लेन करने वाला हूं, लेकिन अभी ये शानदार वीडियो होने वाली है, थोड़ी शॉर्ट वीडियो रखेंगे, लगभग पंद्रह बीस मिनट की वीडियो रहेगी, ठीक है ना। तो किस सभ्यता का संबंध ईरान से माना जाता है? बालाथल, रंगमहल, आहड़ या बागोर। क्या होगा दोस्तों आंसर? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? आपको बताना है ये जितने भी स्टेटमेंट हैं, चार स्टेटमेंट, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है ये आपको बताना है। चलो पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट जो है, गणेश्वर एक उत्खनन स्थल नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट है, बैराठ एक ग्राम्य संस्कृति केंद्र था।
तीसरा स्टेटमेंट है कालीबंगा लोह युग संस्कृति का एक उदाहरण था। और चौथा स्टेटमेंट है आहड़ वासियों का महत्वपूर्ण व्यवसाय अयस्क तांबे का गलाना और ताम्र वस्तुएं बनाना था। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। एक्चुअली में हम सबसे पहले जब भी इतिहास की बात करते हैं या हम सभ्यताओं की बात करते हैं, पुरातात्विक स्थान की बात करते हैं या कोई भी उत्खनन की बात करते हैं, तो हमेशा नाम आता है ताम्र का, तांबे का नाम आता है, ठीक है ना, ताम्रकालीन का नाम आता है। तो आहड़ वासियों का महत्वपूर्ण व्यवसाय अयस्क तांबे का गलाना और ताम्र वस्तुएं बनाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञात किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त होता है? ठीक है ना, बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, नलियासर, नगर, बैराठ, बागोर। क्या होगा आंसर? क्वेश्चन नंबर फाइव अत्यंत महत्वपूर्ण है, इनमें से सवाल पेपर में छपेंगे और आप लोग सपोर्ट कीजिए। ऐसे ही शानदार सवाल हर टॉपिक के टॉपिक वाइज rajasthan gk सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान जो है मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है ना। तो चौहान युग से पूर्व की सभ्यता का ज्ञान किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त होता है? क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है Naliyasar, option A. Next question, बड़ी संख्या में मालव सिक्के और आहत मुद्राएं प्राप्त होती हैं, ठीक है ना, मालव सिक्के और आहत मुद्राएं प्राप्त होती हैं बड़ी संख्या में नगरी से, नगर से, बालाथल से या बागोर से। तो राइट आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का, कमेंट में राइट आंसर बताइए आप लोग सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा नगर। नेक्स्ट सवाल, टोंक जिले की निवाई तहसील में स्थित पुरातात्विक स्थल। टोंक जिले की निवाई तहसील, पहली बात तो टोंक जिले को नवाब नवाबों का शहर कहते हैं। क्या कहते हैं? नवाबों का शहर कहा जाता है टोंक जिले को। और इसकी तहसील जो है निवाई, उसमें स्थित पुरातात्विक स्थल आपको बताना है। तो क्या रेड है, सुनारी है, जोधपुरा है, नगर है, क्या होगा? सेवन का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए रेड हो जाएगा। तो ये जो रेड जो पुरातात्विक स्थल है ये निवाई तहसील में है, जो टोंक जिले के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, थोड़ा आराम से पढ़िए और आसानी से इसका आंसर कीजिएगा, काफी अच्छा सवाल है। देखो फैक्ट वाले सवाल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है ना। सन 1936-37 में प्रथम बार दयाराम सानी द्वारा, किसके द्वारा? जो दयाराम सानी थे उनके द्वारा पुणे 1962 से 1963 में पुरातात्विक नीलर तल बनर्जी तथा कैलाशनाथ दीक्षित द्वारा किस पुरातात्विक स्थल में उत्खनन कार्य किया गया? बैराठ में, नोह में, रंग महल में, बालाथल में। क्या होगा क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर? ऑप्शन ए बैराठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बैराठ। पूर्व हड़प्पा कालीन ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। पूर्व हड़प्पा कालीन ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं रंगमहल, नोह, गणेश्वर या बैराठ। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा गणेश्वर। क्या हो जाएगा दोस्तों? गणेश्वर। गणेश्वर जो पुरातात्विक स्थल है यहाँ पर जो है हड़प्पा कालीन ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं।
आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि Lab Assistant वीडियो मेंस का सिलेबस आ चुका है, आप सभी को पता है, और बहुत सारी चीज़ नई जोड़ दी है। अगर हम Lab Assistant की बात करें, paper first, paper second, paper first पूरा जीके होने वाला है, जिसमें जो है शिक्षा मनोविज्ञान जोड़ दी गई है। इसके अलावा स्टैटिक जीके जो है आपका वर्ल्ड और इंडिया का जीके जोड़ दिया है, साइंस भी जोड़ दिया है। तो तैयार हो जाइए, आज शाम को साढ़े नौ बजे शानदार क्लास होने वाली है, बिल्कुल फ्री क्लास है, रेगुलर होती है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, आप लोग जुड़ सकते हैं। ऐप डाउनलोड नहीं किया अनअकैडमी लर्निंग ऐप तो आप डाउनलोड कर लीजिए। बायोलॉजी की क्लास होगी आज साढ़े नौ बजे, अनलॉक कोड Genuine10 लगाएं। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूं, अनअकैडमी लेकर आया है Unacademy Ultra Combat SSC bank category में। एसएससी कैटेगरी में 24 अप्रैल को 12 बजे संडे को ये टेस्ट होने वाला है, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 12 पीएम, ठीक है ना। संडे को शानदार कॉम्बैट होने वाला है। कॉम्बैट हर संडे को होता था, लेकिन इस मंथ में अल्ट्रा कॉम्बैट होगा, जो अब तक का सबसे बड़ा कॉम्बैट टेस्ट होगा। इसमें जो है इंडिया की टॉप फैकल्टी के द्वारा क्वेश्चंस को क्रिएट किया गया है और आप लोग जुड़कर महाअभ्यास कर सकते हैं, साथ में रिवॉर्ड्स भी जीत सकते हैं, गिफ्ट हैम्पर भी जीत सकते हैं। तो यहाँ पर जो है जो टॉप रैंकर्स होंगे उनको मिलेगा स्कॉलरशिप 1 से 10 तक 100%, 11 से 100 तक 75% और 101 से 500 तक 50% स्कॉलरशिप, 5000 से 1000 तक 25% स्कॉलरशिप और 1000 से 3000 तक 20% स्कॉलरशिप आपको मिलेगी। इसके अलावा जो है लकी पार्टिसिपेट को मिलेगा Amazon gift voucher up to 5000, यानी अमेजन वाउचर मिलेगा 5000 तक का। इसके अलावा जो टॉप रैंकर्स होंगे उनको डेल का laptop, Samsung mobile phone, Fitbit और अमेजन वाउचर दिया जाएगा। साथ में स्कॉलरशिप भी आपको मिलेगी। लाइव टेस्ट होगा, फ्री टेस्ट है, कोई भी बच्चा पार्टिसिपेट कर सकता है, बिल्कुल फ्री टेस्ट है। बस जो कमेंट में लिंक है उस पर क्लिक करो, अनलॉक हो जाएगा आपका टेस्ट। और 24 तारीख को 12 बजे इस टेस्ट में जुड़ना है। 3000 रैंक तक आपको जो है स्कॉलरशिप मिलेगी और आप जीत सकते हैं Dell laptop, Samsung mobile phone, Fitbit, Amazon voucher. Invite code genuine10 आपको लगाना है, ठीक है। साथ ही जो है 60 मिनट 60 क्वेश्चन होंगे। एसएससी कैटेगरी में 12 बजे होगा। जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन, क्वांटिटी एप्टीट्यूड के 15 क्वेश्चन, इंग्लिश के 15, रीजनिंग के 15 क्वेश्चन आपके होंगे। इनवाइट कोड Genuine10 लगाएं। इसका जो लिंक है कॉम्बैट का, वो लिंक जो है कमेंट में पिन कर रखा है, आप लोग वहां से क्लिक कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, पुराशेषों के संरक्षण हेतु संग्रहालय की स्थापना की गई, ठीक है ना। तो जो पुराशेष है उनके संरक्षण हेतु संग्रहालय की स्थापना की गई, बागोर, बालाथल, कालीबंगा, गणेश्वर। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी कालीबंगा। कालीबंगा हनुमानगढ़ का स्थल है और यहाँ पर काली चूड़ियां यहाँ पर फेमस है। पाकिस्तान में कोट दीजी स्थान प्राप्त पुरातात्विक अवशेष राजस्थान के किस पुरातत्व या पुरा स्थल सामने रखते हैं? आहड़, कालीबंगा, बैराट, गणेश्वर। क्या होगा आंसर? क्वेश्चन नंबर 11 का कालीबंगा यहां पर आंसर हो जाएगा। याद रखना, पाकिस्तान में कोट दीजी स्थान पर प्राप्त जो पुरातात्विक अवशेष हैं वो राजस्थान के किस पुरातत्व या पुरा स्थल सामने रखते हैं? तो कालीबंगा। नेक्स्ट, मौर्यकालीन बौद्ध स्तूप के अवशेष बैराट की किस पहाड़ी से प्राप्त हुए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बीजक की पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी दोस्तों? बीजक की पहाड़ी। राजस्थान में बौद्ध धर्म के प्रमुख स्थान रहा है, बताइए कमेंट करके। बहुत ही शानदार क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूं, सेशन को लाइक कर दीजिए, प्रत्येक बच्चा सेशन को लाइक कर देगा, आप लोग सपोर्ट करें। अगर आप चाहते हैं सीरीज को मैं आगे लेके जाऊं, रोजाना आपको लगभग 50-100 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाऊं शाम को, तो आप लोग प्लीज इस सेशन को लाइक करें। राजस्थान में बौद्ध धर्म का प्रमुख स्थान रहा है, तो तेरह का आंसर हो जाएगा option C Bairat. Next question, Ganeshwar सभ्यता का संबंध किस नदी से है? सरस्वती, आहड़, कांतली या सिंधु? बताइए जल्दी से कमेंट करके। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो आंसर है वो हो जाएगा कांतली। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीलवाड़ा जिले में कोठारी नदी के पास, भीलवाड़ा जिले में कोठारी नदी के पास किस कस्बे के टीले के उत्खनन से मध्य पाषाण कालीन संस्कृति की जानकारी मिलती है? बालाथल, बागोर, बैराठ, आहड़। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बागोर। क्या हो जाएगा दोस्तों? बागोर। तो बागोर जो क्षेत्र है यहां से ये भीलवाड़ा जिले के अंदर है, भीलवाड़ा जिले के अंदर कोठारी नदी के पास है, और यहां से जो है उत्खनन से मध्य पाषाण कालीन संस्कृति की जानकारी मिलती है। कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन किसके निर्देशन में हुआ? ये अल्टीमेट सवाल है, ये पेपर में छपेगा दोस्तों, लगा लो स्टार, पेपर में छपेगा, ठीक है ना, बिल्कुल। और राइट आंसर क्या होगा? कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन किसने किया? तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का बी के थापर और बीबी लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में पुरातत्व और संग्रहालय विभाग का गठन कब हुआ? यह सवाल पूछा जा सकता है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो है इस प्रकार के सवाल पूछता है। तो राजस्थान में पुरातत्व और संग्रहालय विभाग का गठन हुआ, सत्रह का आंसर बताइए आप लोग, उन्नीस सौ पचास में। कब हुआ? उन्नीस सौ पचास में। गिलुंड सभ्यता गिलुंड नदी के मैदानी भाग में स्थित किस जिले में है? उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा। अट्ठारह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा? राजसमंद हो जाएगा जी, हो जाएगा राजसमंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, आहड़ू सभ्यता कला देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं? आहड़ सभ्यता की बात करें, आहुड़ू सभ्यता की बात करें तो यहां पर जो आहुड़ू स्थापत्य कला है वो देख सकते हैं उदयपुर में, जोधपुर में, अजमेर में, बीकानेर में, कहां पर जो है इसके साक्ष्य मिले हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर हो जाएगा उदयपुर। तो झीलों की नगरी उदयपुर, लेक सिटी ऑप्शन है, बिल्कुल ठीक आंसर है। आहड़ का प्राचीन नाम नहीं था, इन चारों में से नहीं था, अघाटपुर, ताम्रवती नगरी, धूलकोट या बैराट। दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताएं क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर कि आहड़ का प्राचीन नाम नहीं था, तो राइट आंसर हो जाएगा बीस का बैराट। क्या नहीं था? बैराट। बाकी अघाटपुर, ताम्रवती नगरी और धूलकोट। निम्न में से लोह युगीन सभ्यता, अब देखो लोहे की जो खोज हुई थी या इसका जो यूज किया गया था, उपयोग किया गया था, वो तांबा के बाद में हुआ। तो यहां पर इक्कीस की अगर हम बात करें तो नोह भरतपुर के अंदर, जोधपुर या जयपुर के अंदर, सुनारी झुंझुनू के अंदर जो है लोह युगीन सभ्यता मिली।
निम्न में से ताम्रकालीन सभ्यता है, तो ताम्रकालीन ये तो बड़ा ही हलवा सवाल है। गणेश्वर याद रखना, सीकर, गणेश्वर सभ्यता सीकर, ताम्रकालीन सभ्यता। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेईस, राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष कहां से प्राप्त हुए? पीलीबंगा रंगमहल, कालीबंगा रंगमहल, बैराठ गणेश्वर, आहड़ या बागोर। ट्वेंटी थर्ड का आंसर है दोस्तों कालीबंगा और रंगमहल। तो यहां पर तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। लाइक किसी ने भी नहीं किया है, जल्दी से लाइक करो यार, बिल्कुल सेशन को लाइक करो। देखो मंजिल तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी होगी, बिल्कुल मेहनत करनी होगी, ठीक है ना। यूं ही नहीं मिलती मंजिल किसी को, चलना भी जरूरी है। मंजिल पाने के लिए हमें चलना पड़ेगा, मेहनत करनी होगी। इसका राइट आंसर कालीबंगा और रंग रंगमहल हो जाएगा, ठीक है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले हैं कालीबंगा और रंगमहल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य सभ्यता के प्रमाण किस स्थान पर उपलब्ध हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा? चौबीस का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जयपुर के बैराठ। मौर्य सभ्यता का प्रमाण किस स्थान पर उपलब्ध है? जयपुर का बैराठ, ये इसका राइट आंसर है। बीजक की पहाड़ी कौन सी सभ्यता से संबंधित है? आहड़, बैराठ, कालीबंगा, रंगपुर। 25 का जो आंसर है वो हो जाएगा बैराठ। क्या हो जाएगा दोस्तों? बैराठ। नेक्स्ट, कालीबंगा सभ्यता किस नदी के समीप विकसित हुई? सरस्वती नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, लूनी नदी, बनास नदी। 26 की अगर हम बात करें, सरस्वती नदी इसका राइट आंसर है। मैं आपको बता देता हूं, कालीबंगा सभ्यता सरस्वती नदी के तट पर या उसके समीप जो है विकसित हुई है, ठीक है ना, हनुमानगढ़ जिले में। कौन से जिले में? हनुमानगढ़ जिले में। आप सभी को पता है कालीबंगा जो है हनुमानगढ़ जिले में जो है पीलीभीत या पीलीबंगा इसे कहते हैं हम, पीलीबंगा पीलीभीत स्थान पर जो है विकसित हुई। नेक्स्ट, रंगपुर जहां पर हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, क्या आंसर होगा? पंजाब में, पूर्व उत्तर प्रदेश, सौराष्ट्र, राजस्थान। तो रंगपुर जहां पर हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, 27 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों सौराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है, ये स्टेटमेंट किसका था, ये मत किसका था, बताइए कमेंट करके। कौन से इतिहासकार का ये मत था कि राजपूत जो हैं वैदिक आर्यों की संतान है? Colonel Tod, William Crook, doctor B doctor D R Bhandarkar, Gauri Shankar Hirachand Ojha. 28 का जो राइट आंसर है गौरी शंकर हीराचंद ओझा इसका राइट आंसर होगा। आहड़ सभ्यता नहीं है तो आहड़ सभ्यता इन चारों में से नहीं है दोस्तों, ऑप्शन सी नगरी। नेक्स्ट, नागानंद नागानंद रत्नावली या प्रियदर्शिका के लेखक, बहुत अच्छा सवाल, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। तो नागानंद रत्नावली प्रियदर्शिका के लेखक थे बाणभट्ट, विशाख दत्त, ठीक है ना, वात्स्यायन या हर्षवर्धन। क्वेश्चन नंबर तीस अल्टीमेट है, कमेंट में छापो क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस का जो आंसर है वो हो जाएगा हर्षवर्धन, ठीक है ना। तो नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका, हर्षवर्धन। नेक्स्ट, बालाथल स्थल स्थित है जयपुर में, सीकर में, उदयपुर में, बीकानेर में। बालाथल खूब सुना होगा आपने, खूब पढ़ा होगा, काफी बार एग्जाम में छपा है। थर्टी वन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उदयपुर दोस्तों, क्या हो जाएगा? उदयपुर। नेक्स्ट, सीवी जनपद बसा था बैराठ, मध्यमिका, बागड़ या मांड। सीवी जनपद, ये सवाल आएंगे। देखो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का पैटर्न रहा है, वो रिपीट करता है क्वेश्चन को। आपने वीडियो प्री में देखा होगा, पटवार में देखा होगा, lab assistant वालों जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितना ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया रहेगा। अगर आप थ्योरी पढ़ने जाएंगे तो इतना समय आपके पास नहीं है, बस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। राइट आंसर मध्यमी का। नेक्स्ट, प्राचीन शहर जांगल नाम था, तो जांगल नाम था दोस्तों, 33 का आंसर हो जाएगा बीकानेर। क्या हो जाएगा? जांगल प्रदेश बीकानेर, बीकानेर राइट आंसर होगा इसका, ठीक है ना। 34, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत प्रतिपादित किया? ऐसा ही सवाल काफी बार एग्जाम में आया हुआ है। ये स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं कि राजपूतों की जो उत्पत्ति हुई है वो जो है अग्निकुंड से हुई है, तो ये किसने ये स्टेटमेंट दिया? 34 का जो आंसर है वो हो जाएगा चंद्रबरदाई। चंद्रबरदाई इसका राइट आंसर है। और पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो, ठीक है ना, पृथ्वीराज रासो जो जिसके लेखक है वो है चंद्रबरदाई। नेक्स्ट, गणेश्वर सभ्यता डीपी अग्रवाल के समय बतलाया है। पूर्व हड़प्पा, हड़प्पा के पश्चात रंगमहल सभ्यता, कालीबंगा सभ्यता। क्या होगा 35 का आंसर? ऑप्शन ए पूर्व हड़प्पा। नेक्स्ट, आहड़ संस्कृति के मुख्य लक्षण ताम्र उपकरण, चित्रित लाल मृतभांड, काले और लाल या काले और लाल जो है ताम्र उपकरण। दोस्तों जल्दी से आंसर करें, सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, आप लोग जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर भी करें, ठीक है ना। हमेशा आप लोगों के लिए हम कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, हमेशा आपको अपडेट करते रहते हैं, पढ़ाते रहते हैं। Right answer option C. Didwana किस संस्कृति से संबंधित है? पुरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण, ताम्र पाषाण। 37 का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका पूरा पाषाण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा प्राग ऐतिहासिक स्थल ताम्र पाषाणिक काल से संबंधित है? तिलवाड़ा, बूढ़ा पुष्कर, बालाथल, बागोर। 38 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बालाथल। नेक्स्ट, प्राचीन स्थल जहां पर मेनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई है, ठीक है ना, मेनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई है, बैराट, रेड, नगर, रंगमहल। 39 का जो राइट आंसर है वो बैराट हो जाएगा। अगला सवाल, 1950 से तिरपन में कालीबंगा के उत्खनन कार्य में जिस पुरातत्ववेत्ता का प्रमुख योगदान रहा है वो है, तो यहां पर राइट आंसर अमलानंद घोष। क्या हो जाएगा दोस्तों? अमलानंद घोष इसका राइट आंसर हो जाएगा option D. Question number 41, Kalibangan क्षेत्र में कितनी अग्नि वेदिकाएं प्राप्त हुई हैं? ठीक है ना, 5, 7, 8, 9। 41 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा 7। क्या हो जाएगा? 7। नेक्स्ट, रंग महल यानी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किस पुरातात्विक के निर्देशन में उत्खनन कार्य किया गया? बताइए दोस्तों, रंग महल उन्नीस सौ बावन में किस पुरातात्विक के निर्देशन में उत्खनन कार्य किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा 42 का, वो हो जाएगा आपका हनारिड। क्या हो जाएगा? हनारिड। तो right answer option C. Next 43, ताम्रयुगीन स्थल झाडोल कहाँ स्थित है? झाडोल चित्तौड़ में, नागौर में, उदयपुर में, जालोर में। 43 का जो आंसर है दोस्तों बताइए जल्दी से कमेंट करके क्या होगा कि ताम्रयुगीन स्थल झाडोल कहां पर है। तो मैंने आपको बताया उदयपुर में जो है ताम्रयुगीन के साक्ष्य मिले हैं, तो झाडोल उदयपुर में ही है। नेक्स्ट, बैराठ विराट नगर प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया था? R C Agarwal, D R Bhandarkar, doctor N R Banerjee, Dayaram Sahni. 44 का राइट आंसर है दयाराम साहनी। 100% पेपर में छपेगा। बैराठ और विराटनगर में उत्खनन का नेतृत्व किसने किया? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी शिल्पकृति कालीबंगा से प्राप्त नहीं हुई? ऐसी कौन सी शिल्पकृति थी जो कालीबंगा से प्राप्त नहीं हुई? हाथी का दांत का कंघा, वृषभ की तांबे की प्रतिकृति, मिट्टी की चूड़ियां, हल्की मिट्टी की प्रतिकृति। 45 का जो आंसर है हाथी का दांत का कंघा, ऐसा कुछ जो है नहीं मिला है। हलेंग सांग निम्न में से किस पुरातात्विक स्थल पर आया था? जो हिवेंग सांग था, जिसे हम हेलेंग सांग भी कहते हैं, चीनी यात्री था हलेंग सांग, निम्न में से किस पुरातात्विक स्थल पर आया था? बैराठ, नगरी, नलियासर, नगर। 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बैराठ। नेक्स्ट, शंखलिपि, शंखलिपि दोस्तों है ना, शंखलिपि के प्रचुर संख्या में प्रमाण उपलब्ध हुए हैं। बैराठ, नोह, गणेश्वर, बागोर। 47 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों बैराठ। अशोककालीन, अशोककालीन गोल बौद्ध मंदिर व स्तूप प्राप्त हुए हैं। बीजक की पहाड़ी, भीमजी की पहाड़ी, महादेव जी की डूंगरी, हनुमान जी की डूंगरी। राइट आंसर है बीजक की पहाड़ी। नलियासर कौन से जिले में स्थित है? बार बार क्वेश्चन आ रहा है नलियासर, नलियासर कौन से जिले में है नलियासर? जयपुर, टोंक, बाड़मेर, झुंझुनू। तो 49 का जो आंसर है वो हो जाएगा नलियासर भी जयपुर में ही है। एंड आखिरी सवाल आज के सेशन का, राजस्थान के किस जिले में पूर्व हड़प्पा सभ्यता के व्यापक अवशेष पाए गए हैं? तो 50 का right answer Hanumangarh. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा दोस्तों। ये फास्ट मैंने आपको बहुत फास्ट तरीके से पढ़ा दिया है, 50 सवाल प्रैक्टिस करवा दिए हैं। अगर आप चाहते हैं टॉपिक वाइज मैं आपको ऐसे प्रैक्टिस करवाता रहूं, रोजाना डेली प्रैक्टिस करवाऊं, सपोर्ट करो। इस पर स्टार्टिंग में 200 प्लस लाइक हो जाने चाहिए तो रेगुलर आपको वीडियो मिलेंगे। और एसएससी कैटेगरी में 24 तारीख को कॉम्बैट टेस्ट होने वाला है, ढेरों इनाम आप जीत सकते हैं, रिवॉर्ड जीत सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कॉमेंट में पिन कर दिया है, फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। इनवाइट कोड GENUINE10 लगाकर आप डन कर दो। थैंक यू, धन्यवाद।